हलो फ्रेंड्स आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों मैं इस वीडियो में ये बताने वाला हूँ कि अगर आप किसी को मैसेज भेजते हैं और आप चाहते हैं कि वो मैसेज जो है अपने आप उसके पढ़ने के बाद डिलीट हो जाया तो वो कैसे होगा तो इस वीडियो में हम यही देखेंगे लेकिन से पहले दोस्तों अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि मैं इसमें Android Tips and Tricks प्लस Android Mobile के जितने भी Accessories हैं उससे सम्मादित अन्बॉक्सिंग करता हूँ तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए तो चलो स्टार्ट करते हैं दोस्तों आप इसे जो है ऐसे ही अपने Messenger से ऐसे नहीं कर सकते तुरण डिलीट नहीं कर सकते इसके लिए कुछ जो है वेबसाइट की मदद लेनी पड़ेगी तो उन वेबसाइट के जो है सतारे वेबसाइट के लिंक जो है मैं आपको डिस्क्रिप्सन में दे दूँगा तो आप वहां से डारेक्ट जा सकते हैं तो पहला जो साइट है उसका नाम है यह डिस्ट्रिक्टिंग मैसेज डाट कॉम तो इसमें आपको तीन आप्सन मिलेंगे जनरेट लिंक प्लस यहां पर टाइम है 15 से लेकर पांच मिनट का आपको टाइम मिलेगा और यहां पर आप अपना मैसेज जो है टाइप कर सकते हैं आप जो भी अपना मैसेज यहां पर टाइप करके जो है क्रियेट मैसेज पर क्लिक करेंगे उसके बाद आपको लिंक मिलेगा इस तरह से आपको एक link मिलेगा इस link को आप copy कर सकते हैं यहां से और जो है आप जिसे भी भेजना चाहते हैं उसे भेज सकते हैं तो इस link को आप copy करेंगे तो हमने पूरे time set कर दिया है तो इसे मैं copy करके एक बार दिखा देता हूं कि जब आप send करेंगे तो जो receive करेगा वो open क करने के बाद कैसे दिखाए देगा तो मैं इसे दिखा देता हूं एक बार जब ओपन करेगा तो इस तरह से कुछ दिखा देगा यहां नीचे आपका message रहेगा और उपर जो है time दिखाते रहेगा कि इतना second में जो है आपका message अपने आप delete होने वाला है तो यह है first website जिसमें आपको 15 seconds से लेकर जो है five minute तक का time रहेगा message को delete होने में तो उसके बाद है next जो website है उसका नाम भी मैं description में दे दूँगा मतलब सारी website के नाम मैं description में दे दूँगा जिससे आप डारेक्ट जा सकते हैं तो इसमें भी same process है लेकिन इसमें एक option extra है इसमें आप अपना message टाइप कर सकते हैं और इसमें जो है आपको five minute से लेकर seven days तक का time रहेगा message delete होने के लिए तो आप यहाँ पर अपना create a secret link यहाँ पर create कर सकते हैं प्लस इसमें और एक option है generate a random password तो आप यहाँ पर एक random password भी generate कर सकते हैं प्रोसेस सेम है और third है private note तो यह एक site है जिसमें आप यह भी same है लेकिन इसमें भी कुछ extra options मिलेंगे आपको तो आपको भी इसमें जो है अपना जो है पढ़ने के तुरंद बाद जलीट फिर एक hour 24 hour ऐसे मतलब इसमें time है उसके बाद आप इसमें manually जो है आपने हिसाब से कोई भी password set कर सकते हैं इसमें तो यह इसमें यह कर सकते हैं बागी जो है process तीनों में same है आपको एक link जो है create करना पड़ेगा और उसको आप जिसे भी भी भीजना चाहते हैं उसे भीजना होगा तो thank you दोस्तो यह हैं तीन website जिनके मैं जिनमें आप ऐसे secret message create कर सकते हैं thank you for watching this video friends or please subscribe जरूर करिएगा मेरे चैनल को